नमस्कार दोस्तों वहन भंडार यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज हम आप सब के लिए एक ट्रैक्टर लेके आए और यह ट्रैक्टर पुराना ट्रैक्टर है आज इसके बारे में हम ऑनर रिव्यू करते हैं जानकारी लेते हैं इस ट्रैक्टर के बारे में औ यह एक बार अपना नाम बता दीजिए ग्राम नक्ता पोस्ट गोलंगर जिला रीवा एंटू और यह ट्रैक्टर बताईए ट्रैक्टर कौन सा है और कब से इस्तमाल का इसका पावर ट्रैक्टर मॉडल आ रहा है इसको हमने लिए हमको 10-15 साल हो चुके हैं जी इस ट्रैक्टर में इतनी खूल दिया है कि लाज के नए ट्रैक्टर आये हैं वो इसको ना पापाए फार खीचता है कंडिवेटर फिक्स जी कम से कम धाई लीटर दो धाई लीटर काता है बस दो और धाई इससे ज्यादा की कोई अच्छा और वैसे आप इससे काम क्या क्या कराते हैं आपकी पहरा काटने वाली मसीन चलती है जी जो ताई बोवाई और वह रोटर वेटर तो अभी तक नहीं चलाएं लेकिन चल जाएगा इसमें जी और एक वैसे कितने फुट तक का यह रोटर वेटर चला सकता है पांच जास पुट की चड़ाई चड़के आया है जी ना मुदा उठाया है ना कुछ जी इसका आगे भी बैलंस बराबर है पीछे देखे कहीं भी बेट इसमें नहीं दिया हुए हाँ वेट तो इस गाड़ी में आपको कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगा जी और खिचाई चार गया आके आजे हैं इसकी स्पीड भी सबसे ज़्यादा है रोड में टाली वर्क में इसके बराबर आज के टेक्टर नहीं बाती हुए हिंद्रा सुरा जिक्ते हैं अच्छा और वैसे यह टंकी ट्रेक्टर की किते लीटर की होगी यह अभी तक तो 45 लीटर में फुल हो चाहे किता भी काम करते हैं अच्छा अच्छा इससे अभी आप कभी आपने इसका जोर और आजमाया है कि कितनी ताकत हैं इसमें कुछ नहीं पहले हैं तिसरा लो लगा कि चढ़ा दो कोई भी चढ़ाई हो काफी अच्छा ट्रैक्टर है यह आपका और आप ने इसे बहुत अच्छे समाल के रखका है जैसा कि आपने पता है 15 साल का यह ट्रैक्टर है और यह बाहरी खड़ा रहता है इसमें को इस से डोटकी और अभी तक इसका इंजन का काम कोई काम नहीं देख लीजे कहीं रिंच नहीं लगी है ना पांपटा ना इंजन का नहीं से सर्वसीं करेते हैं और चलाती है और यह वाटर कूल इंजन के साथ है यह गाड़ी कापी अच्छी जानकारी आपने दी हमें इस ट्रैक्टर के बारे में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा वीडियो को लाइक करिएगा धन्यवाद